Hello everyone, welcome to GS Tank. GS Tank में आपका बहुत बहुत स्वागत है और हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं इंटायर Indian Polity को, पूरे भारत के राज्य व्यवस्था को theoretical वाइज, ठीक है, मतलब कंप्लीट थ्योरी चल रही है पूरी Indian Polity की, ठीक है। जहां पे कल हमने बात किया था Fundamental Rights के बारे में, जो कि पार्ट थ्री में आता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री में लाई करता है। तो उसका फर्स्ट पार्ट हम लोगों ने देख लिया था, जहां पे हमने डिस्कस किया था आर्टिकल 12 टू 20, आर्टिकल 20 तक हमारा कंप्लीट हो चुका था, ठीक है। और अगर आपने उस वीडियो को अभी तक देखा नहीं है तो आप जाकर उसको पहले देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद आज हम चर्चा करेंगे आर्टिकल 21 पे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो अब बात करेंगे आर्टिकल 21 की, ठीक है, जिसमें कहा गया है protection of life and personal liberty, कहे तो जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा। कहने का यह मतलब है कि आसान भाषा में जीवन जीने की स्वतंत्रता है, जीवन जीने के अधिकार के बारे में कह रहा है ये, ठीक है। तो अगर आप आर्टिकल 21 की बात करें तो आप जीवन जीने का अधिकार तो आपको दे दिया गया है, ठीक है, लेकिन उसके लिए आपको मौलिक अधिकारों का हनन नहीं करना है, संविधान के अगेंस्ट जाके आपको जीवन जीने का तरीका को नहीं लाना है, ठीक है। जैसे ऐसा नहीं कि आप आराम से चल रहे हैं, जीवन जी रहे हैं और किसी को मार दिए, पीट दिए, मर्डर कर दिए, ऐसा नहीं है। मतलब आप कानून को ऊपर रखना है, ठीक है, लेकिन जीवन जीने के तरीका जो अधिकार है उसको पालन करते हुए, ठीक है। अगला है राइट टू प्राइवेसी, मतलब गोपनीयता का अधिकार। कहने का मतलब है कि राइट टू प्राइवेसी जो है उसमें ऐसा कहा गया है कि जो व्यक्ति है, कोई भी इंसान है, वो मतलब अगर आप अपनी बातों को चाहे तो वो सीक्रेट रख सकता है, वो ना चाहे हुए तो शेयर नहीं कर सकता है, जब उसको कोई फोर्स नहीं कर सकता है शेयर करने के लिए। संविधान के अकॉर्डिंग आप अपने बातों को प्राइवेट रख सकते हैं, ठीक है, अनटिल अनलेस अगर आप चाहे तो उसको शेयर कर सकते हैं, लेकिन आपको कोई फोर्स नहीं कर सकता है इसके लिए। क्लियर है पॉइंट? अगला जो कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि Supreme Court has described this right as heart of fundamental right, और आर्टिकल 21 को सुप्रीम कोर्ट ने मौलिक अधिकार का हृदय कहा है, ठीक है। It is defined as heart of fundamental right. किसको? आर्टिकल 21 को। क्लियर है? तो आर्टिकल 21 क्लियर है। तो आर्टिकल 21 से रिलेटेड और कुछ पॉइंट्स हैं जो कि हम आपको अभी बताने वाले हैं, जो कि कहीं ना कहीं पर्सनल लाइफ एंड लिबर्टी से जो है सो वो रिलेट करता है, ठीक है, और वो थोड़ा सा आईपीसी पार्ट का चीज है। जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, ठीक है, मतलब किसी भी प्राइवेट कंपनी में, IT sector में, किसी भी कंपनी में काम कर रहे हैं, तो अगर आप जैसे सैटरडे संडे को छुट्टी होता है, मोस्ट ऑफ द केस किसी किसी में सैटरडे को काम रहता है लेकिन संडे को छुट्टी होता है, तो अगर आप संडे को छुट्टी पे हैं और किसी और दिन आपने छुट्टी लिया है, ठीक है, और आपके बॉस ने आप पर जबरदस्ती प्रेशर बनाया कि आपको ये काम करना है, ये काम आपको करके देना है, तो उस केस में आप अपने बॉस पे धारा भी लगा सकते हैं, ठीक है। आईपीसी की धाराएं भी हैं उसके लिए, लेकिन वो आपको हम शेयर नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, इतना आप जान लीजिए कि इस केस में जो आईपीसी की धारा है वो लग सकती है। क्लियर है पॉइंट्स? ठीक है। वो जैसे बस एट, एट अ नॉलेज, मतलब बस नॉलेज के लिए मैंने बताया है, उसको सीरियसली नहीं लेना है, ठीक है। अगला है आर्टिकल 21, मतलब राइट टू एजुकेशन, मतलब शिक्षा का अधिकार। 21 में क्या डाला गया है? शिक्षा का अधिकार के बारे में कहा गया है, जिसमें कहा गया है कि 6 वर्ष से लेके 14 वर्ष के बच्चों को निशुल्क शिक्षा का प्रावधान है इसमें, ठीक है। 6 से 14 वर्ष की आयु के लिए निशुल्क शिक्षा का प्रावधान रखा गया है किसमें? आर्टिकल 21 में। और ये संविधान में कब शामिल किया गया आर्टिकल 21 है? तो थ्रू 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002, मतलब इसको भारतीय संविधान में 86वां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत शामिल किया गया है संविधान में। क्लियर पॉइंट्स 21 है। अब आते हैं आर्टिकल 22 पे, ठीक है, जो कहता है protection against arrest and detention in certain cases, मतलब गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण की बात हो रही है। जैसे आपको कोई गिरफ्तार कर लिया, कोई मतलब पुलिस गिरफ्तार करेगा तो आपको पुलिस गिरफ्तार कर लिया, तो आपके पास क्या-क्या उस केस में राइट्स हैं, आप क्या-क्या आप अपने अधिकारों पे जा सकते हैं। तो इसमें कहता है कि यह अनुच्छेद गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति को तीन प्रकार का संरक्षण या स्वतंत्रता देता है। मतलब आर्टिकल 22 के तहत आप अगर आप गिरफ्तार होते हैं तो आपको तीन अलग-अलग तरह के स्वतंत्रता या फिर संरक्षण दिया जाता है, जिसमें पहला है गिरफ्तारी का कारण जानने का संरक्षण। अगर पुलिस आपको गिरफ्तार करता है तो ये आपको पूरा हक है, ये आपका पूरा अधिकार है कि आप जाने कि आपको गिरफ्तार क्यों किया गया है, ठीक है। अगला है गिरफ्तार होने के 24 घंटा के अंदर न्यायालय में पेशी, मतलब जब आपको गिरफ्तार किया जाए उसके 24 आवर्स के अंदर आपको न्यायालय या फिर जज के सामने आपको पेशी की जाएगी, ठीक है। लेकिन इसमें जो ट्रेवलिंग टाइम, सैटरडे संडे जो भी सॉरी हॉलीडे है उसको छोड़ के और ट्रेवलिंग टाइम छोड़ के कितना 24 आवर्स। क्लियर पॉइंट्स। अगला है गिरफ्तार व्यक्ति अपने पसंद का वकील रख सकता है। अगर गिरफ्तार होते हैं आप तो उस केस में आप अपने मनपसंद वकील को चुन सकते हैं। ऐसा संविधान में नहीं है कि नहीं आपको इसी को रखना है, चाहे इसी टाइप के वकील को रखना है, ऐसा कुछ नहीं है। आपको अपने मनपसंद वकील चुनने का पूरा अधिकार है, ठीक है। तो 21, 21 ए और 22 ये तीनों हो गया, मतलब राइट, राइट्स ऑफ फ्रीडम जो कि स्वतंत्रता का अधिकार था वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इतना नोट डाउन या फिर स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए। फिर आते हैं राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन पे, ठीक है। अब आते हैं आर्टिकल 23 पे, ठीक है, जो कि आता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है उसका पहला आर्टिकल है कौन सा, आर्टिकल 23, ठीक है, जिसमें कहा गया है prohibition of traffic in human beings and forced labour, मतलब आम भाषा में बोले तो मानव तस्करी, prohibition of traffic in human beings मतलब मानव तस्करी के रोक की बात हो रही है, ठीक है, जिसमें कहा गया है मानव के दुर्व्यवहार और बलात् श्रम पर प्रतिबंध, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि आप किसी से जबरदस्ती मजदूरी नहीं करा सकते, ठीक है। जो बलात् श्रम होता है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है बलात्, बलात् श्रम, जबरदस्ती श्रम, जिसको जबरदस्ती श्रम बोलते हैं बलात् श्रम को, तथा बिना वेतन श्रम पर रोक लगाया गया है। मतलब आप जो है सो किसी से जबरदस्ती मजदूरी नहीं करा सकते हैं, और अगर आप किसी से मजदूरी कराते भी हैं तो उसके लिए आपको पैसे देने होंगे, ठीक है। तो ये बात कही गई है किसमें, आर्टिकल 23 में। अगला है आर्टिकल 24 जो कि है prohibition of employment of children in factories, chimneys ETC, ठीक है। इसमें कहा गया है कि 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कारखाना, चिमनी या किसी खतरनाक काम में शामिल नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर उम्र बच्चे की 14 वर्ष से कम है तो वो किसी फैक्ट्री में काम नहीं कर सकता है, किसी चिमनी में काम नहीं कर सकता है, या फिर किसी कोई खतरनाक काम नहीं कर सकता है, जैसे बम बारूद बनाना, गन फैक्ट्री वगैरह, यहाँ पे ये सब काम 14 वर्ष के कम के बच्चा नहीं कर सकता है। ये किसमें कहा गया है, आर्टिकल 24 में कहा गया है। तो आई होप कि आपको राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं चौथा, जो कि right to freedom of religion, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो जिसमें आता है कौन कौन सा, आर्टिकल 25, 26, 27, 28, चार आर्टिकल्स आते हैं, ठीक है। तो आइए बारी बारी से देखते हैं। जो पहला है आर्टिकल 25, जिसमें कहा गया है कि किसी भी धर्म को कोई भी व्यक्ति मान सकता है तथा उसका प्रचार प्रसार भी कर सकता है। मतलब आपको फुल छूट दी गई है, फुल राइट्स दिया गया है कि आप किसी भी धर्म को अपना सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप किसी स्पेसिफिक धर्म पे ही रहें, आपको ये छूट दी गई है, आपको ये अधिकार दिया गया है कि आप किसी भी धर्म को अपना सकते हैं, जो कि लिखा गया है कि इसमें भारतीय संविधान के आर्टिकल 25 में, ठीक है। और आप उसका प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं, ठीक है, ये कोई अपराध नहीं है।
इसमें यह भी कहा गया है कि इसके तहत सिखों को कृपान, मुस्लिमों को दाढ़ी और हिंदुओं को टीकी रखने की स्वतंत्रता दी गई है। तो आर्टिकल 25 ये भी कहता है कि जो सिख धर्म है उसमें कृपान यानी कि तलवार रखने की स्वतंत्रता, मुस्लिमों को दाढ़ी रखने की स्वतंत्रता और हिंदुओं को टीकी रखने की स्वतंत्रता दी गई है। क्लियर है पॉइंट? तो ये आता है कि इसमें आर्टिकल 25 के तहत। क्लियर है आर्टिकल 25? अब आते हैं आर्टिकल 26 की तरफ, जो कहता है freedom to manage religious affairs, मतलब धार्मिक कार्यों की स्वतंत्रता की बात की गई है। ठीक है, धार्मिक कार्यों की स्वतंत्रता, जिसमें क्या आता है, यज्ञ हो गया, हवन हो गया, या फिर नमाज पढ़ने की स्वतंत्रता, मतलब ये सब चीजों की अनुमति या फिर स्वतंत्रता आपको दी गई है आर्टिकल 26 के तहत। ठीक है, क्या क्या, तो यज्ञ करने की, हवन करने की, नमाज और जो भी धार्मिक कार्य है वो सब करने की। ये तो बस एग्जाम्पल मैंने रखा है, यज्ञ, हवन और नमाज, इसके अलावा जो भी धार्मिक कार्य है वो करने की स्वतंत्रता दी गई है किसमें, आर्टिकल 26 के तहत। क्लियर है पॉइंट्स? अगला है आर्टिकल 27 यानी कि अनुच्छेद 27 क्या कहता है, freedom of payment of taxes for promotion of any particular religion. मतलब कहने का यह मतलब है कि धार्मिक कार्यों के लिए जो पैसा रखा गया है, ठीक है, मतलब जिस पैसा से धार्मिक धार्मिक काम होगा और जो धार्मिक काम के लिए पैसा रखा गया है उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, वो टैक्स फ्री रहेगा। ये बात कही गई है किसमें, आर्टिकल 27 में। तो क्लियर है ये सारा 27 तक? तो इसका नोट डाउन या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आते हैं आगे के आर्टिकल्स पे। आइए अगला बात करते हैं आर्टिकल 28 पे। ठीक है, तो आर्टिकल 28 ये कहता है freedom as to attendance at religious instructions और religious worship in certain educational institution. English तो इसका काफी भारी भरकम है, आइए इसको आसान भाषा में समझते हैं। कहने का मतलब है कि सरकारी धन से चल रहे संस्थान में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। कहने का मतलब है कि अगर कोई संस्था सरकारी पैसे से चल रही है, सरकारी धन से चल रही है, ठीक है, तो उसमें धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। ठीक है, प्राइवेट है तो फिर केस कुछ और है, लेकिन अगर सरकारी पैसे से चल रही है तो उसमें कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। क्लियर है पॉइंट्स? तो ये हो गया आर्टिकल 28 कंप्लीट। मतलब चौथा जो है हमारा टाइप Fundamental Rights का, तो वो कंप्लीट हो गया। अब आते हैं पांचवा पे, जो कि है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। ठीक है, जो कि आता है किसमें, आर्टिकल 29 और 30 में। तो आइए देखते हैं आर्टिकल 29 क्या कहता है। आर्टिकल 29 कहता है protection of interests of minorities, मतलब <clears throat> अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण। अब बात है कि माइनॉरिटीज किसको कहा जाता है, इसका हिंदी जैसे आप बता दिया मैंने, अल्पसंख्यक इसका हिंदी होता है।
और इसमें कौन-कौन से आते हैं? तो इसमें आते हैं आपके जो ईसाई हो गए, जैन हो गए, बौद्ध हो गए, मुस्लिम हो गए, ये सब जो कम्युनिटी है ये सब किसमें आती है? अल्पसंख्यक या कि यानी कि माइनॉरिटीज में आती है। तो आर्टिकल 29 ये कहता है कि किसी भी अल्पसंख्यक को इसकी भाषा या संस्कृति के आधार पर किसी संस्थान में प्रवेश से नहीं रोक सकते। ऐसा नहीं कि माइनॉरिटीज हैं तो इनको इन संस्थाओं में जाने से रोका जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जो भी अल्पसंख्यक हैं उनको इसकी भाषा मतलब लैंग्वेज और कल्चर के बेसिस पे इसको किसी भी इंस्टीट्यूशन में, आई से अगेन, किसी भी संस्थान में प्रवेश से नहीं रोक सकते। ठीक है, ये कहा गया किसमें? आर्टिकल नंबर 29 में। ठीक है, क्लियर है आर्टिकल 29। अब आते हैं आर्टिकल 30 पे। आर्टिकल 30 क्या कहता है? Rights of minorities to establish and administer educational institution. कहने का यह मतलब है कि माइनॉरिटीज को ये राइट्स दिया गया है कि वो अपने हिसाब से अपना शैक्षणिक संस्थान चला सकते हैं। ठीक है, तो वही पॉइंट्स में भी लिखा हुआ है कि अल्पसंख्यक यदि बहुसंख्यकों को, यानी बहुसंख्यकों के बीच शिक्षा लेने से संकोच कर रहे हैं या फिर घबरा रहे हैं, तो ये अपने पसंद का संस्थान खोल सकते हैं और सरकार भी पैसा देगी। कहने का यह मतलब है कि अगर कोई अल्पसंख्यक है और वो बहुसंख्यक, कहने का मतलब है जिसका बहुत तादाद में जनसंख्या हो, जैसे यहाँ पे हो गया बहुसंख्यक एग्जांपल में हिंदू कम्युनिटी, ठीक है, जो हिंदू समुदाय है वो बहुसंख्यक में आ गया। तो कहने का मतलब कि अल्पसंख्यक यदि बहुसंख्यकों के बीच शिक्षा लेने में संकोच कर रहे हैं या फिर घबरा रहे हैं, तो वो अपना सेपरेट इंस्टीट्यूशन, ठीक है, सेपरेट इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं और सरकार उसके लिए पैसा भी देगी। क्लियर है पॉइंट्स? इसमें यह भी कहा गया है कि ये अपना शैक्षणिक संस्थान खोलकर वहां शासन प्रशासन भी चला सकते हैं। ठीक है, मतलब ये अपना इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं और शासन प्रशासन भी अपना ये चला सकते हैं। क्लियर पॉइंट्स? तो आर्टिकल 30 भी हो गया। अब आते हैं अगला आर्टिकल 31 पे, ठीक है, जो कि है राइट टू प्रॉपर्टी, जिसको कहा जाता है संपत्ति का अधिकार, जिसको पहले डाला गया था आर्टिकल 31 में, लेकिन इसको आर्टिकल 31 से हटाकर डाल दिया गया किसमें? आर्टिकल 300 ए में डाला गया है। किसके थ्रू? थ्रू Forty fourth constitutional amendment act 1978। ठीक है, मतलब ये जो पहले कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हुआ करता था उसको क्या बना दिया गया, लीगल राइट बना दिया गया, कानूनी अधिकार बना दिया गया। ठीक है, किसके तहत? चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के तहत। क्लियर है पॉइंट्स? तो ये हो गया आर्टिकल 31 तक। और एक बात हम बता दें आपको कि आर्टिकल 32 जो कि बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उसको सेपरेट डिस्कस करेंगे। मतलब आर्टिकल 32 इतना बड़ा आर्टिकल है कि उसके लिए एक क्लास डेडिकेटेड बनता है। ठीक है, तो वो आर्टिकल 32 हम आज डिस्कस नहीं करेंगे, उसके लिए एक सेपरेट क्लास रखेंगे जो कि हमारा मंडे को होगा। और इसके आगे जो आर्टिकल 31 है इसके आगे अभी हम लोग पढ़ लेंगे आर्टिकल 33। ठीक है, तो आइए इसको इतना नोट डाउन कर लीजिए, फिर आते हैं आर्टिकल 33 पे। अगला बात करते हैं आर्टिकल 33 जो कि अनुच्छेद 33 है। ठीक है, तो ये कहता है police force, security agency, armed police force, ये सब जो है, ठीक है, ये सब जो फोर्सेस हैं, इन सभी के बीच डिसिप्लिन यानी कि अनुशासन बनाए रखने के लिए इन लोगों के मौलिक अधिकार पर किसी किसी कारण से प्रतिबंध लगाया जा सकता है। कहने का मतलब है कि जो हमारा पुलिस फोर्स है या फिर सिक्योरिटी एजेंसी, सुरक्षा एजेंसी है या फिर आर्म्ड पुलिस फोर्स यानी कि सशस्त्र पुलिस बल, ये सब के जो लोग हैं इन पर किसी किसी कारण से, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के कारण से, ठीक है, तो किसी किसी कारण से इन पे डिसिप्लिन बनाए रखने के लिए प्रतिबंध लगाया जा सकता है। किस पे? मौलिक अधिकार पे, मतलब इन लोगों के मौलिक अधिकारों पे प्रतिबंध लगाया जा सकता है। ठीक है, और ये पावर किसको दिया गया है मौलिक अधिकार पे किसी किसी कारण से प्रतिबंध लगाने का? तो पूछा जाए तो ये पावर दिया गया है पार्लियामेंट को, यानी कि संसद को ये पावर दिया गया है कि आर्म्ड फोर्स हो गया, पुलिस फोर्स हो गया, सिक्योरिटी एजेंसी हो गया, इन सभी लोगों के, मतलब इन सभी लोगों के बीच में डिसिप्लिन बनाए रखने के लिए जो संसद है वो Fundamental Rights पर प्रतिबंध लगा सकती है। पॉइंट्स क्लियर है? ठीक है, आते हैं अगला जो कि है आर्टिकल 34। आर्टिकल 34 किससे रिलेट करता है? मार्शल लॉ से, मतलब सेना का कानून। मार्शल लॉ मतलब सेना का कानून। तो आर्टिकल 34 सेना के कानून से रिलेटेड है, जिसमें कहा गया है कि भारत के किसी भी क्षेत्र में सेना का कानून लागू किया जा सकता है एज पर रिक्वायरमेंट। मतलब अगर जरूरत है, अगर जरूरत ऐसा आन पड़ती है कि हाँ सेना का कानून लगाना जरूरत जरूरी है, तो किसी भी क्षेत्र में भारत के सेना का कानून लागू किया जा सकता है। क्लियर है पॉइंट्स?
अगला है आर्टिकल 35 जो कि लास्ट है Fundamental Rights का, और ये क्या कहता है कि संसद को यह अधिकार है, ठीक है, कि संसद मौलिक अधिकार को अधिक से अधिक प्रभावी बना सकता है। कहने का मतलब है कि ये जो अनुच्छेद है आर्टिकल 35, ये संसद को यह अधिकार या फिर ये पावर देता है कि संसद जो है वो मौलिक अधिकार को अधिक से अधिक प्रभावी बना सके। ठीक है, अगर कहा जाए तो इससे रिलेटेड एक संशोधन भी हुआ था जो कि था 24वां संविधान संशोधन अधिनियम, जो कि 1971 में हुआ था, जिसमें, जिसमें यह कहा गया है कि संसद को मौलिक अधिकारों पे कानून बनाने का अधिकार है। ठीक है, यह कहा गया था किसमें, 24वां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत। तो इस तरीके से हमारा पूरा Fundamental Rights है जो कंप्लीट हो गया है आर्टिकल 32 को छोड़ के। ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि इसका डिस्कशन हम लोग सेपरेट दिन, दिन इसके लिए रखे हैं कि पूरा कंप्लीट आर्टिकल 32 मंडे को पढ़ेंगे, जिसमें पूरा मतलब ट्राई करेंगे पूरा इन डेप्थ पढ़ने का, प्रियम्बल हो गया या फिर आपका, अ, 5 रिट्स हो गया, सारा कुछ उसी में पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसको एक बार आप नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए, और ये हमें जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो आज का कैसा लगा। ठीक है, तो ठीक है, मिलते हैं फिर परसों, तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय।